प्रिये मित्रो नमस्कार आज का हमारा विशे है संचार के कॉन्वर्जेंस मॉडल के गुन एवं दोस यानि की मेरिट्स और डिमेरिट्स अफ कन्वर्जेंस मॉडल अफ कॉम्मिनिकेशन जैसा कि हम सभी जानते हैं कि संचार के कन्वर्जेंस मॉडल का प्रतिपादन बर्स 1989 में प्रसिद अमेरिकी संचार बैग्यानिक डी लॉरेंस किनकेड ने किया था यह मॉडल मुख्यता फीडबेक का अनुशंधान करता है और फीडबेक की विविन चक्रेता में विन विन इस्थीतियों की विस्तरित ब्याख्या भी करता है यह मॉडल संचार के लंबे अर्से से चले आ रहे एक तरफा रैखिक संचार की निंदा करता है तथा संचार को कनवर्जिंस एवं डाइवर्जिंस की एक साइक्लिकल प्रोसेस बताता है यह मॉडल यह भी बताता है कि एक प्रभावी फीडवेक प्रक्रिया कनवर्जिंस को दर्शाता है जबकि एक अप्रभावी फीडवेक प्रक्रिया डाइवर्जिंस को दर्शाता है अतह इस मॉडल के गुण और दोस इस प्रकार है सबसे पहला यह मौडल अपने आप में एक विलक्षन, अदभूत, अनोखा और नयापन लिये हुए मौडल है क्योंकि यह मौडल प्रभावी एवं अप्रभावी संचार की विविन इस्थित्यों में विनविन व्याख्या करता है इस मौडल से संचार के नय नय तत्व जैसे convergence, divergence, cybernetics, communication, process and control आधिका निर्मान होता है यह मौडल संचार के विविन तत्वों एवं उप्तत्वों की बीच एक पक्रिया एवं अंतर संबंधों की विस्त्रित व्याख्या भी करता है यह मौडल संचार को एक cyclical process बताता है जो अपने आप में नया है यह मौडल feedback की विविन इस्थीतियों की एवं उसकी निरंतरता की विन विन रूप में अध्यान करता है बर्णन करता है वह उसकी व्याख्या करता है यह मौडल convergence, divergence, cybernetics, multiple feedback, effectiveness of communication, ineffectiveness of communication situation की इस्थीतियों पर सोध के नए नए आयाम खुलता है सोध के नए नए चित्रों को का स्रिजन करता है यह मौडल convergence, divergence, feedback, effective communication, ineffective communication, one cycle feedback, two cycle feedback, four cycle feedback आदी जैसे तत्वों के अंतर संबंधों की एक अदभूत व्याख्या करता है अब हम चर्चा करेंगे इस मौडल के कुछ अब गुनों का यह मौडल, velocity, acceleration, जैसे गनितिये उपतत्वों एवं उपअभ्यबों की चर्चा करता है प्रन्तु मानवी की सामाजिक विज्ञान आदिके सोधार्थियों के लिए इसकी सपस्ट व्याख्या नहीं कर पाता यह मौडल लोक संचार एवं जन संचार पर बिलकुल ही नहीं लागू होता है यह मौडल सिर्फ अंतर बयक्तिक संचार एवं लगू समू संचार के उपर लागू होता है जहां पर निरंतर एक विचारों का आदान प्रदान हो रहा है जहां पर निरंतर एक प्रकार से फीड़बेक और प्रतिपूस्टी और प्रतिक्रिया दोनों स्रोत और ग्रहक्स के द्वारा उत्तपन की जा रही है यह मॉडल संचार को सरलता पूर्वक वर्णन करने का प्रयास तो करता है प्रन्तु कभी-कभी इसे सरल बनाने की प्रक्रिया में इसे जटिल भी बना देता है तो दोस्तों आज हमने चर्चा की कन्वर्जन्स मॉडल अफ कॉम्निकेशन के गुन एवं दोसों की यदि यहां तक आपके मन में कोई प्रशन हो कोई संका हो किसी भी प्रकार का वी रोधा भाश हो तो आप बेहिचक नीश संकोच हमारे कॉमेंट बॉक्स में अपना प्रशन कर सकते हैं और यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया आप इसे सब्सक्राइब करें और इस तरह के वीडियो को पसंद करने वाले लोगों के बीच आप इसे सेर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों को लाब हो सके तो इनी सब्सक्राइब के साथ धन्यवाद नमस्कार